Hello friends, welcome back in YCP English Mantra. दोस्तों, आज आपको हम इस वीडियो में सिखाने वाले हैं एक और advance structure. तो आइए देखते हैं वो advance structure क्या है। कभी-कभी हमें अपने डेली लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेज बोलने होते हैं, जैसे मैं आपसे बात करने के लिए उत्सुक हूँ, हम लोग अंग्रेजी सीखने के लिए उत्सुक हैं, क्या तुम घर जाने के लिए उत्सुक हो। तो ऐसे सेंटेंसेस जहाँ पर आपको मिलता है उत्सुक, तो वहाँ पर हम जिस वर्ड का यूज करते हैं वो है EAGER TO. इसका हिंदी मीनिंग होता है उत्सुक। कहने का मतलब जब कोई कार्य करने के लिए आप काफ़ी बेकरार होते हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं, तो वहाँ पर हम यूज करते हैं EAGER TO का। आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, इसके बाद लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब, इसके बाद आएगा EAGER TO, इसके बाद लिखेंगे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट आएगा। और फ्रेंड्स, जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है ये टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा। आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। हम लोग अंग्रेजी सीखने के लिए उत्सुक हैं। We are EAGER TO learn English. We are EAGER TO learn English. मैं आपसे बात करने के लिए उत्सुक हूँ। I am EAGER TO talk to you. I am EAGER TO talk to you. मैं वहाँ जाने के लिए उत्सुक था। I was EAGER TO go there. I was EAGER TO go there. क्या तुम घर जाने के लिए उत्सुक हो? Are you EAGER TO go home? Are you EAGER TO go home? तुम्हारा भाई विदेश जाने के लिए उत्सुक क्यों है? Why is your brother EAGER TO go abroad? Why is your brother EAGER TO go abroad? Friends, कभी भी अब्रॉड के पहले हम टू वर्ड का यूज नहीं करते हैं, यानी गो अब्रॉड सीधे लिखेंगे, गो टू अब्रॉड नहीं लिखा जाएगा। वह तुम्हें देखने के लिए उत्सुक होगा। He will be EAGER TO see you. He will be EAGER TO see you. Sunil मुझे कुछ बताने के लिए उत्सुक है। Sunil is EAGER TO tell me something. Sunil is EAGER TO tell me something. That's it friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आइए करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलने के लिए उत्सुक हूँ। तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस का ट्रांसलेशन क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then, bye bye, take care, keep learning, keep practicing.